हेलो फ्रेंड्स, आज हम कवर करेंगे पूरे जनवरी के करंट अफेयर, जो कि टॉप सिक्सटी Current Affairs रहने वाले हैं। अगर अभी तक आपने EXAMORIENTED को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाओ सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में भी बता देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज का ध्येयवाक्य देख लेते हैं। जो व्यक्ति संघर्ष की जमीन पर एड़ी रगड़कर मंजिल तक पहुंचता है वह कभी घमंड के बादलों पर सवार नहीं होता। हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित और आप देख रहे हैं EXAMORIENTED। चलिए शुरू करते हैं। सेशन थोड़ा लंबा रहने वाला है और लगे रहना है, बिल्कुल भी हटना नहीं है। पहला क्वेश्चन है, फास्टैग का डिजिटल पंजीकरण लाने के लिए गूगल पे के साथ कौन सहयोग कर रहा है? दीप बख्शी। हेडक्वार्टर है मुंबई और इसकी स्थापना जून उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूके न्यू ईयर ऑनर सूची में किसे नाइटहुड से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है लुइस हैमिल्टन को। इन्होंने सबसे पहली, जो ये एक कार रेसर हैं, इन्होंने सबसे पहली कार रेस दो हज़ार सात में और कैनेडियन ग्रांड प्रिक्स जीता था और लास्ट दो हज़ार बीस टर्किश ग्रांड प्रिक्स और दो हज़ार बीस में जो टीम थी इनकी वो थी मर्सिडीज। लुइस हैमिल्टन को United Kingdom new year honour सूची में नाइटहुड से सम्मानित किया गया है। यह अवार्ड इस साल माइकल शुमाकर के रिकॉर्ड की बराबरी करने के बाद हैमिल्टन ने अपना सातवां विश्व खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को कितने राज्यों में लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधारशिला रखेंगे? तो ये रखेंगे सिक्स लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स, ठीक है, छह राज्यों के अंदर रखे जाएंगे। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को देश भर में छह राज्यों में छह स्थानों पर लाइट हाउस प्रोजेक्ट का शिलान्यास करेंगे। यह परियोजनाएं ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज के तहत छह राज्यों में शुरू की जाएंगी। उत्तर प्रदेश होगा उसमें एक, दूसरा गुजरात, तीसरा मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, झारखंड और त्रिपुरा। ये सात राज्यों में स्टार्ट की जाए, छह राज्यों में स्टार्ट की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व संगीत समारोह में तानसेन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है सतीश व्यास जी को। ये हैं सतीश व्यास जी। सतीश व्यास एक भारतीय संतूर वादक हैं। वह भारतीय शास्त्रीय गायक सी आर व्यास के पुत्र हैं। उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्होंने शिव कुमार शर्मा के साथ संतूर का अध्ययन किया। वह चेंबूर में रहते हैं।
मध्य प्रदेश में ग्वालियर में छियानवे तानसेन संगीत समारोह की शुरुआत सख्त कोविड नाइन्टीन दिशा निर्देशों के साथ हुई थी। याद रखना कब हुई है, तो ये कोविड नाइन्टीन के समय में हुई थी। उद्घाटन समारोह में प्रसिद्ध संतूर वादक पंडित सतीश व्यास को प्रतिष्ठित तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेल के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है सोमा मंडल को। ये हैं सोमा मंडल। हेडक्वार्टर है सेल का न्यू दिल्ली में और इसकी स्थापना 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हुए हैं सुनीत शर्मा जी। ये हैं सुनीत शर्मा। रेलवे की स्थापना हुई थी 1853 के समय में। रेलवे बोर्ड की स्थापना हुई है 1905 में और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने सुनीत शर्मा को रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ, रेल मंत्रालय और भारत सरकार के पदेन प्रमुख सचिव के रूप में नियुक्ति को मंजूरी दी है। उन्होंने 1 जनवरी 2021 से अपनी नई भूमिका निभाई है। शर्मा के पूर्ववर्ती विनोद कुमार यादव, जो पुनर्गठन बोर्ड के पहले सीईओ भी थे, का विस्तृत एक वर्ष का कार्यकाल 31 दिसंबर 2020 को समाप्त हो गया है। इससे पहले थे हमारे विनोद कुमार यादव, जिनका कार्यकाल 31 दिसंबर 2020 को समाप्त हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गया है? तो ये बन गया है जोंग ससान। ये हैं जोंग ससान। ये चाइना के रहने वाले हैं और मुकेश अंबानी को पछाड़ कर एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। इससे पहले सबसे अमीर व्यक्ति थे हमारे देश। टेन मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये किए हैं हिमाचल प्रदेश ने। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय और राजधानी है शिमला। एडीबी के बारे में जान लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म है एशियन डेवलपमेंट बैंक। प्रेसिडेंट हैं इसके मासुगु अस्कबा। फाउंडेड हुई थी 19 दिसंबर 1966 में और हेडक्वार्टर है फिलीपींस। एशियाई विश्व एक एशियाई विकास बैंक और भारत सरकार ने 10 मिलियन डॉलर की परियोजना तत्परता वित्त पोषण पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते का उद्देश्य एक आगामी परियोजना के लिए वित्त पायलटिंग गतिविधियों और डिजाइन और क्षमता निर्माण में मदद करना है, जिसका उद्देश्य पहाड़ी राज्य हिमाचल प्रदेश में बागवानी उत्पादन और कृषि घरेलू आय का विस्तार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में माइकल कोंडो का निधन हुआ है, वह किस खेल से संबंधित थे? तो ये थे हॉकी से। ये हैं माइकल कोंडो।
कोंडो को 1972 में अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया था। किंडो भारतीय टीम में फुल बैक के रूप में खेला करते थे। वह उस भारतीय टीम का हिस्सा थे जिसने 1975 में कुआलालंपुर में खेला गया हॉकी विश्व कप जीता था। फाइनल में भारत ने पाकिस्तान को हराया था। वह इससे पहले 1972 में म्यूनिख में खेले गए ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाले भारतीय टीम का हिस्सा थे। इस प्रतियोगिता में उन्होंने तीन गोल किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश की सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष कौन बन गई हैं? तो ये बनी है रेशमा मरियम रॉय। ये हैं रेशमा मरियम रॉय। ये केरल की रहने वाली हैं और इनकी उम्र है 21 वर्ष। हाल ही में राष्ट्रीय पुलिस के नाइन पत्रिका का विमोचन किसने किया है? तो ये किया है अमित शाह जी ने। यहाँ पर ये विमोचन किया है। अब देख लेते हैं कि नरेंद्र मोदी जी के पास कौन कौन से मंत्रालय हैं। तो इनके पास हैं सार्वजनिक शिकायत एवं पेंशन, अंतरिक्ष विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग और बाकी वो सब विभाग जो किसी अन्य मंत्री को नहीं दिए हुए हैं। अमित शाह के पास है गृह मंत्रालय, नरेंद्र सिंह तोमर केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, कृषि और किसान कल्याण, ग्रामीण विकास, पंचायती राज और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग। राजनाथ सिंह के पास है रक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने किसान फसल राहत योजना शुरू की है? तो ये की है झारखंड ने। झारखंड के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, राज्यपाल है द्रौपदी मुर्मू और राजधानी है रांची। यह एक क्षतिपूर्ति योजना है जिसका उद्देश्य प्राकृतिक आपदा के कारण फसल क्षति के मामले में राज्य के किसानों को सुरक्षा कवर प्रदान करना है। इस योजना के अंतर्गत भूमि मालिक और भूमिहीन किसान दोनों शामिल हैं। यह कोई बीमा योजना नहीं है जहां प्रीमियम का भुगतान किया जाता है। फसल क्षति का आकलन ग्राउंड ट्रूथिंग प्रक्रिया के माध्यम से किया जाएगा, जो नमूना अवलोकन का एक मिश्रित स्वरूप होगा। योजना के तहत बाढ़, तूफान, बवंडर, ज्वालामुखी विस्फोट, भूकंप, सुनामी और अन्य भूवैज्ञानिक प्रक्रियाएं जो प्राकृतिक आपदाओं की श्रेणी में शामिल हैं, कवर की जाएंगी। जंगली जानवरों के हमले के कारण नुकसान किसानों द्वारा अवैज्ञानिक कृषि जोखिम को योजना के तहत नहीं शामिल किया जाएगा। क्षतिपूर्ति राशि प्रदान करने हेतु पे आउट मैट्रिक्स विकसित किया गया है। नुकसान के आधार पर 0.1 से 5 एकड़ भूमि हेतु तीन हज़ार रुपये से लेकर साढ़े तीन हज़ार रुपये प्रति एकड़ मुआवजे के रूप में प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार के सार्वजनिक उपक्रमों में से किसने प्रयास नामक एक पहल शुरू की है?
हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली और फाउंडेड 30 जून उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। प्रयास पहल की शुरुआत के रूप में Indian Oil Corporation Delhi state office के कर्मियों ने इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के ईंधन स्टेशनों के निकट राहत आश्रयों का दौरा किया और उन्हें कंबल वितरित किए। इस पहल के साथ कंपनी का लक्ष्य समाज के कमजोर वर्गों की जरूरतों को पूरा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने हाल ही में भोजन में निम्नलिखित में से किसकी सीमा को घटा दिया है? तो हटा दिया है ट्रांस फैट की सीमा को। इसके चेयर जो हमारा ये है फैसाई, इसके चेयरपर्सन हैं Rita Tewatia, headquarter New Delhi, founded अगस्त 2011। इसकी पेरेंट एजेंसी है वो जो इसके अंदर काम करता है ये Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. वर्तमान में भोजन में ट्रांस वसा की सीमा है पाँच परसेंट, दो हज़ार इक्कीस में इसे घटाकर तीन परसेंट कर दिया है। अब इसकी सीमा 2022 में रखी गई है कि दो हज़ार, दो हज़ार बाईस में दो परसेंट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं चार जनवरी को। विश्व भर में चार जनवरी 2020 को अंतर्राष्ट्रीय ब्रेल दिवस मनाया गया। प्रतिवर्ष ब्रेल दिवस चार जनवरी को लुई ब्रेल के जन्मदिन जन्मदिन के स्मरणों उत्सव के रूप में मनाया जाता है। इस दिन दिव्यांग जन अधिकार अधिनियम, नेत्र रोगों की पहचान, रोकथाम और पुनर्वास विषय पर बात होती है। चार जनवरी 2019 को पहला अंतर्राष्ट्रीय ब्रेल डे दुनिया भर में मनाया गया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व ब्रेल दिवस के लिए 6 नवंबर 2018 को प्रस्ताव पारित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अपने पानी के टावरों पर आईटी उपकरण स्थापित किए हैं? तो ये किए हैं बिहार राज्य ने। बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार, गवर्नर हैं फगू चौहान और राजधानी है पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने असम में बिजली उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए 231 मिलियन डॉलर का ऋण प्रदान किया है? तो ये किया है एडीबी ने, Asian Development Bank. Chief minister हैं असम के सर्बानंद सोनोवाल, गवर्नर हैं जगदीश मुखी और राजधानी है दिसपुर। एडीबी के बारे में जान लेते हैं, इसकी फुल फॉर्म है एशियन डेवलपमेंट बैंक। प्रेसिडेंट हैं मात्सुगु अस्कबा। इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 में की गई थी। हेडक्वार्टर है फिलीपींस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएमआर हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के साथ एक वैक्सीन कॉरिडोर बनाने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा।
यूएई के बारे में जान लेते हैं। इसके जो प्रेसिडेंट हैं वह मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम, कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संघ क्षेत्र ने तमिल अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है दिल्ली ने। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल, गवर्नर हैं अनिल बैजल और राजधानी है न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन बनाई है, इस ट्रेन को क्या नाम दिया गया है? तो ये दिया गया है लाइफलाइन एक्सप्रेस। अब देखते हैं रेलवे, तो रेलवे के चेयरमैन एंड सीईओ जो 1 जनवरी 2021 में बने हैं वो हैं सुनीत शर्मा। रेलवे की जो स्थापना थी वो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में की गई थी। बोर्ड की स्थापना 1905 में और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत तेज तेज पढ़ रहा हूँ, पर लेकिन क्वेश्चन है 60 और ज़्यादा लंबे समय तक भी नहीं बनानी है, लंबी वीडियो हो जाती है, बहुत दिक्कत हो जाती है हर बच्चे के लिए। आपको क्वेश्चंस और डिटेल मेन है, बस इतनी ही तैयारी कर लीजिए। स्टेशन असम में स्थापित है। पहली जो रेल थी वो अठारह सौ तिरपन को डलहौजी के समय में मुंबई बोरीबंदर से थाने तक 34 किलोमीटर चली थी, याद रखना ये वाली बात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने फतेह वन रॉकेट सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो ये किया पाकिस्तान ने। पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं आरिफ अलवी, और प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, राजधानी है इस्लामाबाद और करेंसी है पाकिस्तानी रुपी। ये है मैप में पाकिस्तान। ये है फतेह, फतेह वन। फतेह वन पारंपरिक वॉरहेड ले जा सकता है और इसकी सीमा 140 किलोमीटर की है। सीमा याद रखना कि 140 किलोमीटर की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सतर्क नागरिक नाम का एक मोबाइल एप्लीकेशन निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश में लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है जम्मू और कश्मीर में। जम्मू कश्मीर को 31 अक्टूबर 2019 को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। राजधानी है श्रीनगर जो कि ग्रीष्मकालीन है और जम्मू है जो कि शीतकालीन है। उपराज्यपाल हैं यहाँ के मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने Jammu and Kashmir anti corruption bureau के मोबाइल एप्लीकेशन सतर्क नागरिक और विभागीय सतर्कता अधिकारी पोर्टल लॉन्च किया है। उपराज्यपाल ने देखा कि पारदर्शी, जवाबदेह और उत्तरदायी शासन सुनिश्चित करने के लिए यूटी सरकार व्यापक उपाय कर रही है। यूटी का मतलब है यूनाइटेड you, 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 मतलब है यूनियन टेरिटरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने ई दाखिल पोर्टल लॉन्च किया है जो उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों की रक्षा करने में मदद करेगा? तो ये किया है पंजाब ने। पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं अमरिंदर सिंह, गवर्नर हैं बीपी सिंह बदनौर और कैपिटल है चंडीगढ़। नए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के अनुसार उपभोक्ता शिकायतों की ई फाइलिंग को सक्षम करने के लिए बनाया गया है। यह पोर्टल नागरिकों अधिकारियों द्वारा ऑनलाइन शिकायत दर्ज करने की सुविधा प्रदान करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईवी चार्जिंग स्टेशन स्थापित करने के लिए एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड ने किसके साथ करार किया है? तो ये किया है एनएचएआई। ये है इलेक्ट्रिक व्हीकल ऐसे जो स्टेशन लगाए जाएंगे। एनएचएआई की फुल फॉर्म है the national highway authority of India. इसकी स्थापना 1988 में की गई थी। हेडक्वार्टर्स है नई दिल्ली और चेयरपर्सन है Sanjeev Ranjan. Ministry of power के बारे में जान लेते हैं तो वो है राजकुमार सिंह और ministry of road transport and highway वो है नितिन जयराम गडकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीपीपी मॉडल के तहत देश के पहले एथेनॉल संयंत्र को कहां पर स्थापित करने की घोषणा हुई है? तो ये हुई है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर हैं भूपेश बघेल और गवर्नर हैं अनुसुईया उइके और यहाँ की राजधानी है रायपुर। छत्तीसगढ़ की भूपेल, भूपेश बघेल सरकार ने मंगलवार को सार्वजनिक निजी भागीदारी पीपीपी मॉडल के तहत राज्य में स्थापित होने वाले देश के पहले एथेनॉल संयंत्र के लिए एक अनुबंध निष्पादित पर हस्ताक्षर किए। आधिकारिक विज्ञप्ति के अनुसार कवर्धा के भोरमदेव सहकारी चीनी कारखाना और छत्तीसगढ़ डिस्टिलरी लिमिटेड की सहायक कंपनी एनकेजे बायोफ्यूल द्वारा 30 वर्ष की अवधि के लिए अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला उद्यमिता मंच को बढ़ाने के लिए नीति आयोग ने किस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के साथ सहयोग किया है? तो ये किया है फ्लिपकार्ट के साथ। फ्लिपकार्ट के सीईओ हैं कल्याण कृष्णा मूर्ति। पेरेंट और इसकी जो कंपनी है वो है वॉलमार्ट। नीति आयोग के बारे में जान लेते हैं। इसके चेयरपर्सन हैं नरेंद्र मोदी, वाइस प्रेसिडेंट, वाइस इसके जो प्रेसिडेंट हैं वह है राजीव कुमार, सीईओ हैं वो हैं अमिताभ कांत। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसे जो बनाया गया था वो 1 जनवरी 2015 को बनाया गया था। किसकी जगह बनाया गया था वो योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्यव्यापी करुणा अभियान 2021 शुरू किया? तो ये किया है गुजरात सरकार ने। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी, गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और यहाँ की राजधानी है गांधीनगर। जूनागढ़, बड़ोदरा, सूरत और वलसाड़ जिलों से बर्ड फ्लू के मामले के मद्देनज़र मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने 11 जनवरी को स्वास्थ्य अधिकारियों और कर्मचारियों का विशेष ध्यान रखने के लिए प्रशासन को मानक संचालन प्रक्रिया जारी की। एनजीओएस के स्वयं सेवकों के अलावा इस वर्ष के करुणा अभियान 2021 के तहत पक्षियों को बचाने और उनके उपचार में लगे हुए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इक्यावनवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है बांग्लादेश को। बांग्लादेश के प्रेसिडेंट हैं अब्दुल हामिद और प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना और यहाँ की राजधानी है ढाका और करेंसी है बांग्लादेशी टका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर में टेस्ला ने अपना अनुसंधान और विकास केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है बेंगलुरु में। चीफ मिनिस्टर हैं कर्नाटक के बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर हैं वाजुभाई वाला और राजधानी है बेंगलुरु। सीईओ जो है टेस्ला के सीईओ हैं वो हैं एलोन मस्क, हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएस और फाउंडेड हुई थी 1 जुलाई 2003 को। और इनकी एक कंपनी और है जो है स्पेस एक्स और सबसे अमीर व्यक्ति भी एलोन मस्क बन चुके हैं पूरे विश्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने विश्व बैंक और संयुक्त राष्ट्र के साथ वन प्लेनेट समिट 2021 की मेजबानी की? तो ये की है फ्रांस के साथ। फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं एमेनुअल मैक्रोन, कैपिटल है पेरिस और करेंसी है यूरो और ये मैप में है फ्रांस। यूएन इसके सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटरेस, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएस में और इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट हैं डेविड मालपास, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएस और इसकी स्थापना जुलाई नाइनटीन फोर्टी फोर में की गई थी। फ्रांस की सरकार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चौथा वन प्लेनेट समिट आयोजन किया, जिसका उद्देश्य दुनिया की जैव विविधता की रक्षा करना है। शिखर सम्मेलन का आयोजन संयुक्त राष्ट्र और विश्व बैंक के सहयोग से किया गया था। विश्व शिखर का विषय प्रकृति के लिए एक साथ सुधार कार्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने बिम्सटेक के महासचिव का पदभार संभाला है? तो ये संभाला है तेंजिन लेकफेल ने। ये कहाँ के हैं? तो ये हैं भूटान के। बिम्सटेक के बारे में जान लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. Headquarter है ढाका बांग्लादेश में और इसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे में की गई थी। और इसमें जो कंट्रीज़ हैं वो है बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड। 2004 में दो कंट्री जुड़ी थी जो कि हैं नेपाल और भूटान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डिजिटल विकास स्कोर कोड स्कोर कोड 2020 में भारत की रैंक क्या थी? तो ये थी फोर्थ। पहली नंबर पर है चाइना, दूसरे पर है अजरबैजान और तीसरे पर है इंडोनेशिया। मास्टर कार्ड के साथ साझेदारी।
तेजी से डिजिटल हो रहे भारत को ब्रेकआउट अर्थव्यवस्थाओं के बीच उच्च स्थान दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने स्वदेशी रूप से दुनिया की पहली universal bullet proof jacket Shakti विकसित की है? तो ये की है हमारी भारतीय सेना ने। एक भारतीय सेना प्रमुख ने अब स्वदेशी रूप से दुनिया की पहली बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित की है, जिसका उपयोग पुरुष और महिला दोनों लड़ाकों द्वारा किया जाता है। मेजर अनूप मिश्रा द्वारा बनाई गई बैलिस्टिक बनियान, जिसे शक्ति कहा जाता है, दुनिया की पहली लीची बॉडी कवच भी है। मतलब लीची नहीं, लचीली बॉडी कवच भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अबू धाबी टेनिस टूर्नामेंट 2021 जीता है? तो ये जीता है आर्यना सबालेंका ने। ये हैं आर्यना सबालेंका। अब जानते हैं बेलारूस के बारे में, तो इसके प्रेसिडेंट हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको, कैपिटल है मिन्स्क और करेंसी है बेलारूसी रूबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है रवि गायकवाड़ को। ये हैं रवि गायकवाड़। नेल्सन मंडेला मानवतावादी पुरस्कार मानवता की सेवा के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले लोगों को दिया जाता है। नेल्सन मंडेला दक्षिण अफ्रीका के प्रथम अश्वेत भूतपूर्व राष्ट्रपति थे। 1990 में श्वेत सरकार ने सरकार से हुए एक समझौते के बाद उन्होंने नए दक्षिण अफ्रीका का निर्माण किया और वे दक्षिण अफ्रीका और विश्व में रंग भेद का विरोध करने के लिए प्रतीक बन गए। संयुक्त राष्ट्र संघ ने उनके जन्म दिवस 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सिल्वर सॉल्वर से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया पृथ्वी पाल सिंह को। ये है पृथ्वी पाल सिंह। ये इकलौते ऐसे हैं जिन्होंने तीनों सेनाओं में सेवा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में शुरू होगा भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय? ये होगा अल्पपुझा में, और ये कहाँ पर है? ये है केरल में। केरल के चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन, गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान और राजधानी है तिरुवनंतपुरम और ये मैप में है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश या फिर राज्य में Khelo India ice hockey championship आयोजित की गई है? तो ये की गई है लद्दाख में। लद्दाख को 31 अक्टूबर 2019 को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। इसमें दो जिले आते हैं, लेह और कारगिल। लद्दाख के उपराज्यपाल हैं वो हैं आर के माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने ओपन स्काई संधि से हाथ खींच लिए हैं? ये खींचे हैं रूस ने। रूस के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, कैपिटल है मॉस्को और करेंसी है रशियन रूबल और ये मैप में है रशिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों के लिए वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की है? तो ये की है केरल में। केरल के चीफ मिनिस्टर हैं पिनराई विजयन, गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान और राजधानी है तिरुवनंतपुरम। एक आईएएस अधिकारी बनना देश के लाखों युवाओं का सपना होता है, परंतु कई निजी कारणों तो कभी आर्थिक तंगी के चलते कई होनहार छात्र काबिलियत होने के बावजूद अपना सपना पूरा नहीं कर पाते हैं। ऐसे ही छात्रों की मदद के लिए भारत के केरल राज्य में एक नई कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। शनिवार को राज्य के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान द्वारा केरल के दस हज़ार मेधावी लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों को सिविल सेवाओं और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में मुफ्त कोचिंग प्रदान करने की योजना शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एक्स डेजर्ट नाइट वायुसेना युद्ध अभ्यास फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं एमनुअल मैक्रोन, करेंसी और इसकी कैपिटल है पेरिस और करेंसी है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Yonex Thailand open badminton tournament किसने जीता है? यह जीता है कैरोलिना मरीन ने। यह है कैरोलिना मरीन। पुरुषों की श्रेणी में विक्टर एक्स एक्सेलसेन डेनमार्क ने एंगल लॉन्ग हांगकांग को हराकर पुरुषों एकल एकल खिताब जीता है। पूछ सकता है पुरुषों में जीता है तो वो है विक्टर एक्सेलसेन जो है डेनमार्क के रहने वाले। किसे हराया है? एंगस लॉन्ग को जो है हांगकांग के रहने वाले। महिला वर्ग में कैरोलिना मरीन स्पेन की रहने वाले जिन्होंने ये खिताब जीता है। महिला एकल खिताब जीतने के लिए उन्होंने किसको हराया है? तो वो हराया है ताई तुजू युंग जो कि हैं ताइवान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कौन सा राज्य मेजर स्टेट की श्रेणी में सबसे ऊपर है? तो ये है कर्नाटक। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर हैं वाजुभाई वाला और राजधानी है बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? यह हुआ है फोर्थ। पहले नंबर पर है यूएसए, दूसरे पर है रसिया, तीसरे पर है चाइना और चौथे पर है Pakistan. Global fire power index देशों को उनकी संभावित सैन्य ताकत के आधार पर रैंक करता है। सूचकांक में भारत को चौथा स्थान दिया गया है। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 138 देशों को स्थान दिया है। देशों का मूल्यांकन लंबे समय तक आक्रामक और रक्षात्मक सैन्य अभियानों के आधार पर किया गया है। हमारा नंबर चौथा आया है 138 देशों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? तो ये रखा गया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर। क्या रखा गया है? नेताजी एक्सप्रेस।
प्रतिष्ठित स्वतंत्रता सेनानी सुभाष चंद्र बोस की जयंती से पहले बुधवार 20 जनवरी 2021 को भारतीय रेलवे ने हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत के सबसे लंबे रोड आर्क ब्रिज बाह्य ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया मेघालय में। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं कॉनराड संगमा, गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक और यहाँ की जो कैपिटल है वो है शिलोंग और ये है वो आर्क ब्रिज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 के लिए किसे चुना गया है? ये चुना गया है राजेंद्र कुमार भंडारी को। यह डिग्री हर साल तेईस जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर घोषित की जाती है। संस्थागत श्रेणी में मिलने वाले प्रतिष्ठित में इक्यावन लाख रुपए नकद और एक प्रमाण पत्र और व्यक्तिगत श्रेणी में पाँच लाख रुपए और प्रमाण पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मुफ्त कोचिंग सुविधा अभ्युदय की घोषणा की है? तो ये की है उत्तर प्रदेश ने। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और कैपिटल है लखनऊ। ये है मैप में उत्तर प्रदेश। और ये जो तैयारी जो करवाएगा अभ्युदय जो योजना है उसके अंतर्गत I A S, P C S, C D S, N D A, J E E, NEET और यू पी एस सी की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराई जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डी आर डी ओ ने आकाश एन जी का परीक्षण सफलतापूर्वक किया, यह किस प्रकार की मिसाइल है? तो यह है सरफेस टू एयर, ये सरफेस से एयर पे मार करने वाली है। यहाँ पर यह है आकाश एन जी और एन जी का मतलब है न्यू जनरेशन। नेक्स्ट किया गया जापान के पूर्व प्रधानमंत्री जिनका नाम है शिंजो आबे। किस चीज़ में मिला है? तो वो मिला है पब्लिक अफेयर्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत पंख अभियान की शुरुआत की है? तो ये की है हरियाणा सरकार ने। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य और यहाँ की राजधानी है चंडीगढ़। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि चंडीगढ़ एक राज्य की राजधानी और है, वो है पंजाब। और चंडीगढ़ खुद एक यूनियन टेरिटरी है जो कि खुद की भी राजधानी है। इसके यहाँ पर ये मैप में है हरियाणा। दो हज़ार ग्यारह में हरियाणा का सेक्स रेशियो था एट सेवेंटी नाइन।
अब पंख, पी से क्या है? तो पी से है सुरक्षा, प्रोटेक्शन। ए से क्या है? तो ए से है अवेयरनेस, जागरूकता। एन से क्या है? एन से है न्यूट्रिशन मतलब पोषण। के से क्या है? के से है नॉलेज मतलब ज्ञान। और एच से है हेल्थ मतलब स्वास्थ्य। इन पांच चीज़ों पर काम किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी जर्मन वॉच के ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत का स्थान है सातवां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिक्की ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी में कितने प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया है? तो ये लगाया है एट परसेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ नाव पुस्तकालय की शुरुआत की गई है? ये की गई है कोलकाता में। यहाँ पर ये है नाव पुस्तकालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका में बाइडेन सरकार ने किस भारतीय मूल के व्यक्ति को चीफ ऑफ स्टाफ नियुक्त किया है? यह किया है तारक शाह को। अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडेन, वाइस प्रेसिडेंट हैं कमला हैरिस। कमला हैरिस के बारे में जान, जान के ये वाली बात याद रखना कि पहली महिला उपराष्ट्रपति हैं अमेरिका की। कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, करेंसी है अमेरिकन डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने 2021-22 के लिए पर्यावरण वर्ष किस देश के साथ लॉन्च किया जाता है? तो ये किया जाता है फ्रांस। मतलब ये पर्यावरण दिवस जो है वो किस देश के साथ लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है फ्रांस के साथ में। इसके प्रेसिडेंट हैं एमनुअल मैक्रोन, कैपिटल है पेरिस और करेंसी है यूरो। यहाँ पर ये मैप में है फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक में भारत की रैंक क्या रही? भारत की रैंक रही एट्टी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस परेड 2021 में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी से सम्मानित किया गया है? यह किया गया है उत्तर प्रदेश को। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और राजधानी है लखनऊ। और इस झांकी में जो झांकी सर्वश्रेष्ठ मानी गई है वो झांकी थी कौन सी? यह हमारी झांकी थी जो है राम मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Asia Pacific personalised health index जारी किया गया है। इस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? भारत की रैंकिंग है टेंथ और पहले नंबर पर सिंग इंडोनेशिया सिंगापुर और ग्यारहवें पर है इंडोनेशिया। और सिर्फ ग्यारह देशों ने ही इस इंडेक्स में भाग लिया है और हमारी जो रैंक आई है वो आई है टेंथ, मतलब एक कम बस, बाकी बहुत हड्डी हैं इसमें हम। आई ई आई यू के बारे में जान लेते हैं, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट जो कि इसे जारी करता है। इसके प्रेसिडेंट हैं रोबिन ब्यू और इसका हेडक्वार्टर है लंदन यूके में और फाउंडेड 1946 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020 जारी किया गया है, इसमें भारत की रैंक क्या है? इसमें भारत की रैंक है 86। पहले नंबर पर है न्यूजीलैंड, दूसरे पर है डेनमार्क, तीसरे पर फिनलैंड और 78 पर है चाइना और।
हमारी चार लेवल और हम ऊपर पहुंच गए हैं, मतलब और ज़्यादा भ्रष्टाचार बढ़ चुका है। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है। ये थे आपके most important top sixty questions January के। अगर ये आपने साठ क्वेश्चन अच्छी तरह कर लिए तो जनवरी आपका बहुत बेहतरीन तरीके से कवर हो गया। अगर आपको डेली Current Affairs देखने हैं तो वो भी हमारे चैनल पर डेली के डेली डाले जाते हैं, उन्हें भी आप देख सकते हैं। और जनवरी की इस वीडियो को ज़रूर देखें। आने वाले समय में फरवरी की वीडियो आपको जल्द ही मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ऐसे ही बेहतरीन करंट अफेयर के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you.